Hi guys, welcome back in Getfastcook. आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक ऐसी रेसिपी जिसे आप पंद्रह मिनट में बना के एंजॉय कर सकते हैं। और अभी त्योहारों का सीज़न आ गया है, त्योहारों पे जनरली जो बनता है वो खाना हम बनाएंगे सिर्फ पंद्रह मिनट में। वो मैंने कैसे बनाया इस पूरे वीडियो में मैंने कंटिन्यू दिखाया है। नो एडिटिंग वीडियो है तो आप अच्छे से देखिए और आप भी अपने टाइम को बचाइए, क्योंकि त्योहारों पे वैसे भी बहुत सारे काम होते हैं जिनको करने के लिए टाइम चाहिए होता है। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पे दूध गर्म कर लिया है अच्छे से और इसमें उबाल आ गया है। उबाल आने के बाद मैंने चावल भिगो के रखे थे और ये चावल आप अपने दूध की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पौन किलो दूध लिया था और एक मुट्ठी चावल को मैंने भिगो दिया था। तो इस तरह से चावल मैंने इसमें डाल दिए हैं और चावल डालने के बाद इसको एक बार हिला देंगे ताकि चावल हमारे नीचे से चिपके नहीं, और गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे। गाइस, त्योहारों पे जनरली खीर बनती है या हलवा बनता है, तो आप जो भी आप ऑप्शन देखना चाहते हैं, जैसे आज तीज थी तो तीज के सिंझारे पे मैंने बनाया था खीर, पूड़ी और सब्जी। तो इस तरह की आपके अगर पास अगर लकड़ी का चम्मच है या जो भी कुछ है, अगर कुछ भी नहीं है तो एक स्केल हो या डंडा हो तो वो भी आप रख सकते हैं, बट थोड़ा सा फ्लैट होना चाहिए। इसको रखने के बाद आप निश्चिंत हो जाइए, आपकी खीर बाहर उबल के नहीं आएगी। और जो हमने कढ़ाई में तेल किया था उसमें से हमने थोड़ा सा तेल ले लिया, कुकर में डाला और तेल हमारा गर्म है। और कुछ तैयारी हमें पहले से करनी होगी अगर इस तरह की रेसिपी हम फटाफट बनाना चाहते हैं। तो मैंने सारे सामान कट कर लिए थे जो भी हमको यूज़, जैसे ड्राई नट्स है या हमें पटेटो करना था। और ये सब्जी का सीक्रेट है कि एक या दो लौंग लीजिए और थोड़ा सा जीरा लीजिए, इसको हल्का सा कूट लीजिए। और ये मेरी मम्मी का बताया हुआ सीक्रेट है, तो इसे आप ज़रूर यूज़ कीजिए, इससे आपकी सब्जी में फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा बिना गरम मसाला डाले हुए। तो ये देखिए, मैंने कूट के क्रश करके डाल दिया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है मीठा नीम, हींग, लाल मिर्च और जीरा। मिर्च यहाँ पे मैंने साबुत लिए और आप चाहें तो ग्रीन चिली, अदरक भी डाल सकते हैं क्रश करके या कूट के। और हल्का सा चलाने के बाद मैंने डाल दिया इसमें टमाटर। और ये मैंने यहाँ पे तीन टमाटर लिए हैं। और अगर आपकी सब्ज़ी की क्वांटिटी ज़्यादा है तो थोड़े ज़्यादा टमाटर लीजिए, इससे अच्छा टेस्ट आएगा। और अगर आप टमाटर कम डालना चाहते हैं तो साथ में इसमें लास्ट में डाल लीजिए अमचूर। तो देखिए अच्छे से टमाटर को पकने देंगे और इसके लिए हमें इसे थोड़ा देर ढकना होगा जिससे हमारे टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो जाएं, गल जाएं। और गाइस, जब आप इस तरह से खाना बनाते हैं ना तो आपके काम तो कम होता ही है, साथ में कम टाइम में मल्टीपल काम होते जाते हैं। तो एक साइड में खीर बनती रहती है और एक साइड में सब्ज़ी बन जाती है। और कढ़ाई में मैंने तेल इसलिए डाल दिया ताकि मैं हमारी जो थाली बनेगी वो फटाफट बन जाए, उसमें टाइम ज़्यादा ना लगे। और अगर आप घर पे बना रहे हो तो बाद में भी तेल गर्म कर सकते हैं आटा लगाने के बाद। तो यहाँ पे मैंने मिर्च मिर्च से थोड़ा सा ज़्यादा हमने धनिया लिया है और हल्दी लिए, नमक लिए और ये मसाले आप सब्ज़ी की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और इसको थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे भिगो देंगे। और बस हमें इतनी देर भिगोना है कि हमारे टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो जाएं, अच्छे से गल जाएं। और ये देखिए मैंने मिक्स कर दिया है और जब तक हमारे टमाटर गलेंगे तब तक कि हमारे जो मसाले हैं ये थोड़े फूल जाएंगे, जिससे कि हमारा मसाला लगेगा नहीं, क्योंकि हमने इसमें ना तो प्याज डाले ना लहसुन डाला है, तो हमें आ, मसालों के साथ थोड़ा पानी डालना ज़रूरी है, नहीं तो हमारे मसाले डालते ही जल जाएंगे। तो इसे हम साइड में रखेंगे और अब हम लगाएंगे आटा। तो पूड़ी का आटा लगाने के लिए अगर आप चाहते हैं आपकी पूड़ी बहुत सॉफ्ट बने, फूली फूली बने और खाने में बहुत टेस्टी हो, तो आप इस ट्रिक को ज़रूर यूज़ कीजिए पूड़ी बनाते समय। तो यहाँ पे मैंने लिया है स्वाद अनुसार नमक और नमक के साथ ही मैंने यहाँ पे डाला है अजवाइन। अजवाइन को आप चाहे तो पानी में भिगो के भी डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे डायरेक्ट डाल रही हूँ क्योंकि मेरी अजवाइन साफ़ है। अगर आपकी अजवाइन बाज़ार से ली हुई है, थोड़ी किरकिर है, तो थोड़ा पानी में भिगो के और पानी पर जब ऊपर आ जाती है अजवाइन तो अब डालें। और ये हमारा सीक्रेट है, इसमें डालिए थोड़ी सी चीनी और इतनी सी चीनी डालनी कि हमारा जो डो है उसकी पूड़ी बहुत सॉफ्ट बनेगी चीनी डालने से। तो ये हलवाई की सीक्रेट है जो हलवाई बताते नहीं है, मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पे। तो अब सिर्फ बिना तेल डाले हमें आटा लगाना, तेल हमें इसमें यूज़ नहीं करना है। कई लोग मोइन डालते हैं, उससे आपकी पूड़ी टाइट हो जाएगी, तो आप मोइन ना डालें, डायरेक्ट ऐसे ही आटा लगाएं। और आटा ना तो ज़्यादा टाइट लगाएं ना ज़्यादा सॉफ्ट लगाएं, मीडियम सेट डो लगाना है आपको। और हमारे टमाटर गल चुके हैं और अब हम डालेंगे हमारे भीगे हुए मसाले। और मसाला डालने के बाद थोड़ा सा चलाएंगे। और ये देखिए कलर देखिए सब्जी का, हमने कितने कम मसाले डाले हैं और हमारी सब्जी का कलर बहुत अच्छा है। तो अब फिर से इसको हम ढक देंगे जिससे कि हमारे जो मसाले वो बहुत अच्छे से पक जाएं। और थोड़ा सा डालने के से पानी, क्योंकि हम लगाने वाले हैं आटा, अगर हमने पानी नहीं डाला यहाँ पे तो जब तक हम आटा लगाएंगे तब तक हमारे मसाले जल जाएंगे। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि जब भी आप मल्टीपल काम करते हैं तो सब्जी की जो प्लेट है ऊपर थोड़ा सा पानी डाल डालना चाहिए, उससे क्या होगा कि हमारी जो सब्जी है वो लगेगी नहीं। तो यहाँ पर मैं डो लगा रही हूँ और सिंपल डो लगाया है बिना तेल डाले हमने। और पानी थोड़ा थोड़ा करके डालना है पूड़ी के आटे में, एकदम से पानी नहीं डालना है। और जैसे जैसे आटा सेट होता जाएगा मैं थोड़ा थोड़ा साइड में रखती जाती हूँ, उससे क्या होता है कि हमें पानी की क्वांटिटी पता चलती जाती है। तो यहाँ पर हमारी खीर बन रही है, साथ में हमारे सब्ज़ी का मसाला पक रहा है। तो एक साथ दो काम हो रहा है। तीसरा काम यहाँ पे हो रहा है, जो हमारी पूड़ी का आटा है वो लग रहा है। और गाइज़ आपके घर में जो फेस्टिवल होते हैं तो आप क्या बनाना पसंद करते हैं वो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आप यहाँ ने ये वीडियो देखा है तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे हम लाएंगे आपके लिए कम टाइम में बहुत अच्छा खाना बनाने की ट्रिक्स। तो गाइज़ इस तरह से आप मल्टीपल काम करके अपना टाइम बचा सकते हैं और जो आपका टाइम है उसे आप फेस्टिवल में एंजॉय करने के लिए यूज़ में ले सकते हैं। जनरली होता है क्या है, जब भी फेस्टिवल आते हैं तो लेडीज़ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं किचन के काम को लेके, तो वो जो फेस्टिवल होता है एंजॉय करने के लिए उसे एंजॉय नहीं कर पाती। तो हमारा जो मोटो है वो ये है कि लेडीज़ कुकिंग अच्छी करे और अच्छी कुकिंग के साथ ही उसका टाइम भी सेव हो, ताकि वो सारे दिन किचन में ना रहे और फेस्टिवल को एंजॉय कर सके। तो ये देखिए इस तरह से हमारा आटा बाइंड हो चुका है और आटे को अब एक साथ ले लेंगे हम सारे आटे को, और उसके बाद हम डालेंगे इसमें सरसों का तेल। और तेल आप चाहे तो कच्चा भी ले सकते हैं या गरम भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जो मेरा कढ़ाई में तेल गरम हो रहा है उसमें से थोड़ा सा तेल लूँगी, जिससे कि क्या होगा हमारा आटा सूखेगा नहीं और हमारी जो पूड़ियाँ हैं बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी। तो गाइज़ ये छोटी छोटी ट्रिक्स होती हैं जो मॉम्स के खाने को स्पेशल बनाती हैं। I am sure आप में से बहुत से लोग बहुत अच्छी पूड़ी बनाते होंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आ, आपका खाना भी बहुत जल्दी बन जाए तो आप इस तरह से ज़रूर यूज़ कीजिए अपने गैस बर्नर को कि आपके मल्टीपल काम एक साथ हो जाएं, जिससे कि टाइम सेविंग हो। और अच्छे से आटा डो करने के बाद हम तेल के साथ इसको नीट करेंगे ताकि हमारा जो आटा है वो चिकना हो जाए। गाइज़ आप फेस्टिवल पे क्या बनाते हैं वो ज़रूर बताइएगा। और अब आ, बारी है रायता बनाने की, तो रायता बनाने के लिए आप चाहे तो थोड़ा सा दही ले लें और नहीं तो आप छाछ भी ले सकते हैं। कई लोग छाछ से भी रायता बनाते हैं। तो अगर आप दही ले रहे हैं तो उसमें हल्का सा दूध डालें, जिससे क्या होगा आपका जो रायता है बनने के बाद बहुत देर तक मीठा रहेगा, खट्टा नहीं होगा। और आप चाहें तो रायते में चीनी मिला के
बना सकते हैं। और गाइस फेस्टिवल जब आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि हमें तरह तरह का खाना बनाने का मौका मिलता है। नहीं तो हम डेली यूज़ में तो रेगुलर जो खाना बनता है वही बनता है। और खीर पूड़ी और आलू की सब्ज़ी एक, एक ऐसी डिश है जो हम बचपन से खाते आए हैं और सबको खाना बहुत पसंद है। कोई बहुत ही कम लोग होंगे जिनको खीर पूड़ी और आलू का कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं लगता होगा। तो देखिए हमारा मसाला पक चुका है और उसमें हमने डाल दिए हैं आलू।
और यहाँ पे आलू मैंने बिना उबले हुए लिए हैं और इनको पाँच मिनट तक अच्छे से भूनना है, जिससे कि आलू में नमक का स्वाद अच्छे से आ जाए। और आप चाहें तो प्लेट से ढक के थोड़ा सा पानी डाल के भी रख सकते हैं, उससे भी आपका जो मसाला है वो जलेगा नहीं और आलू में अच्छे से नमक आ, मिल जाएगा। और गाइज़ ये खाना आप जब भी कोई मेहमान आता है तब भी आप बना सकते हैं। अचानक से आपके गेस्ट आ गए और आलू एक ऐसी सब्ज़ी है जो हर घर में होता ही है, तो आप तब भी इस तरह की आलू की सब्ज़ी बना सकते हैं। और कुकर में बनेगी तो बहुत जल्दी बन जाएगी, जिससे कि आप उनके साथ टाइम भी स्पेंड कर पाएंगे। और आलू भुनने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा पानी, और पानी इसमें ज़्यादा नहीं डालना है। अगर आप ज़्यादा पानी डाल देंगे तो आपकी जो सब्ज़ी है उसका टेस्ट अच्छे से नहीं आएगा। तो पानी जितना आपको चाहिए उसे थोड़ा सा कम डालें और फिर आप कुकर का लिड लगा दें। और लिड लगाने के बाद गाइस हमें सीटी नहीं लगानी है, बस जब सीटी आने वाली हो तब हमें गैस बंद कर देनी चाहिए, ताकि जो इसमें तेल है वो उड़े नहीं। अगर आप सीटी लगाएंगे तो जो भी जितना भी तेल है सारा सब्ज़ी का बाहर आ जाएगा और सब्ज़ी का जो रंग दिखने में चटक लगना चाहिए वो नहीं लगेगा। तो हमारा आटा नीट करने के बाद उसको पाँच मिनट का रेस्ट भी मिल गया इस बीच, और हमारा आटा सॉफ्ट हो चुका है। और अब पूड़ी बनाने से पहले यहाँ पे हम तैयार करेंगे रायता। और गाइस जब भी हम खाना बनाते हैं तो थोड़ा सा खाना इधर उधर गिर जाता है, तो आप साथ के साथ उसे साफ़ करते रहिए ताकि जो हमारे और बर्तन हैं उनके वो खाना चिपके नहीं। और रायते में थोड़ा सा हल्का सा मैंने दूध मिला लिया है, और दूध मिलाने के बाद इसमें मैंने डाला है पुदीना। पुदीना आप क्रश करके डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आएगा। और साथ में डालिए लाल मिर्च। इसके बाद मिलाया है मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर, काला नमक और सादा नमक। और गाइस जो मैंने नुक्ती ली है वो लिए मसाले वाली। मसाले वाली नुक्ती से रायता काफ़ी अच्छा बनता है। और अगर आपकी नुक्ती पुरानी है तो आप पानी में भिगो के भी डाल सकते हैं, और अगर आपकी नुक्ती ताज़ा है तो आप इसे डायरेक्ट भी डाल सकते हैं। जब दही के साथ हम रायता बना के रखते हैं तो नुक्ती वैसे भी सॉफ्ट हो जाती है। और ये देखिए सीटी आते ही मैंने गैस कर दी बंद, और सीटी पूरी लगने भी नहीं दी है। इसी तरह से आपको भी करना है। और जब हमारा रायता तैयार हो जाएगा, इतनी देर में हमारी जो खीर है वो अच्छे से पूरी पक चुकी है, चावल पूरे पक चुके हैं। और इसमें हमने ऐड किया है चीनी। चीनी आप स्वाद अनुसार लें। मैंने यहाँ पे आधी कटोरी चीनी ली है क्योंकि हम लोग चीनी ज़्यादा नहीं खाते। और इसके बाद अच्छे से मिलाने के बाद जब हमारी चीनी अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो हम इसमें ऐड करेंगे इलायची का पाउडर।
और जो भी आपको नट्स डालने हैं वो आप नट्स डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बादाम और काजू क्रश कर लिए थे। कई लोग घिस के डालते हैं और मैंने यहाँ पे कूट के डाले हैं, तो इससे आपका टाइम बचता है। जो बादाम और काजू घिसने के लिए मशक्क़त होती है वो भी नहीं करनी पड़ती है। तो इस तरह से आप जल्दी से खाना बना पाएंगे, उस खाने को एंजॉय भी कर पाएंगे। और रायता तैयार है, हमारी खीर तैयार हो चुकी है। अब हमारा तेल हमने अच्छे से तेज़ गरम कर लिया है ताकि हमारी जो पूड़ी बने वो एकदम फूली फूली बने। तो वह जब भी हम थाली लगाते हैं तो थाली में एक बात बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि कुछ भी क्रंच ऐड करना ज़रूरी है, चाहे हम पापड़ तलें या कुछ भी तलने वाली चीज़ जो खाने में थाली में क्रिस्पीपन दे सके, तो वो चीज़ थाली को बहुत अच्छा बनाती है। तो यहाँ पर मैंने थाली को पूरा रेडी करने के लिए कुछ लिए थे पापड़, और पापड़ सबसे लास्ट में तले ताकि उनका क्रंच बना रहे। और साथ में हमने तल ली है पूड़ी, और ये देखिए एकदम फूली फूली पूड़ी तैयार हुई है हमारी, जो कि दिखने में क्रिस्पी है और खाने में बहुत सॉफ्ट। गाइस, अभी तक आप अगर चैनल पे बने हुए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको इस तरह से खाना बना हुआ कैसा लगा। और हमारी यहाँ पे दूसरी पूड़ी भी तैयार हो चुकी है और अब हम लगाएंगे हमारी थाली। तो थाली यहाँ पे हमारी रेडी है और थाली में आप देख सकते हैं पूरी थाली हमारी पूरी भर गई है और जो भी खाना बना है वो सिर्फ आपके सामने पंद्रह मिनट में बना है। तो इस तरह से आप भी थाली घर पर रेडी कर सकते हैं। और थाली में बनाया बनाया है आज खीर, आलू टमाटर की सब्ज़ी, रायता और क्रंच के लिए कुछ पापड़ और पूड़ी। गाइस, आप भी त्योहारों पे इस तरह की थाली बनाइए और खाइए और अपने फेस्टिवल को एंजॉय कीजिए। बाय।